और एक नौए वीडियो में बहुत हो सागत करता हुए लखेंदर तो इसका पिछले वीडियो में मैंने बताया था मतलब डाटर लगर जो है रेल में किसलिए रेल्वे में किसलिए यूज किया जाता है बिना कोई टेक्निकल टॉर्म का नाम लेते हुए मैंने आपके सामने र किये थे तो अभी हम लोग को यह जानना भी जोरूरी है कि जब इस डिवाइस को इतना सारा पर्पोस के लिए रिंडियान डेल्वे में यूज किया जाता है तो यह डिवाइस आखिर काम केसे करता है और यह डिवाइस क्या है तो इस वीडियो में हम लोग इस डिवाइस का करके सब्सक्राइब कर लिए साथ में बेल बटन जरूर दबाईए ताकि अगले नौय वीडियो का नुटिफिक्शन मिल जाएगा आपको सबसे पहले आप अगर सब्सक्राइब करते हैं लाइक करते हैं तो हमको और वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिलता है तो इसलिए चल टॉर्म या टेक्निकाल वार्ड यूज करते हुए मैंने आपको इन जेनराल बताऊंगा कि डाटा लगर क्या है और के से काम करता है तो उस टॉपिक को जाने से पहले मैंने आपको दो चीज का बारे में बताना चाहूंगा एक होता है सिग्नलिंग गियर्स दूसरा होता है ट्रेन जो है एक लाइन से दूसरा लाइन को जब डाइवर्ट होता है तो ये पॉइंट का मदद से ये ट्रेन जो है चेंज कर पाता है एक लाइन से दूसरा लाइन तो ये भी एक सिग्नलिंग गियर्स है दूसरा देख लिए स्क्रीन का उपर में इसको बोलता है सिग्नल सबको पता है तो यह signal किसले के यह decrease हो गया अब आता है था है अब थिसरा ट्राक सर्खेट आप देखे लिए इसक्रीन का उपर में वोगंग यह लिगनल इसको फैर्ट सबस्कोने से इसकती होगा से सिनिम का उपर में देख लिए इसको बोलते हैं IPS इसको अगर आप जनल वे में समाझना चाहेंगे तो यह जनली जितना भी मैंने signaling gears आपको बताया point बताया signal बताया track set बताया इसके लिए इसका operation के लिए different different voltage होता है वो जो voltage जनली IPS से जाता है आप इसको अगर अभी आप स्क्रीन का ऊपर में देख लिए जितना सारा चीज़ है आप स्क्रीन का ऊपर में देख लिए जिए यह सारा का सारा relay से connected रहता है अब what is relay relay is nothing but switch तो यह जितना सारा signaling device से switch से connected रहता है या switch या relay इसको relay बोलते है railway language में तो यह relay से सारा का सारा चीज connected रहता है और relay से फिर data logger connection रहता है ठीक है तो यह relay room देख लिए आप स्क्रीन का ऊपर में ऐसा होता है relay room huge quantity होता है होर gear के लिए relay होता है बहुत सारा relay होता है होर gear के लिए तो सारा का सारा signaling gears दो है relay से connected रहता है और relay से data logger connected रहता है through physical wire यह physical wire का through से connected रहता है कोई wireless wireless कोई Wi-Fi का इसमें system नहीं है physically through cable का मदद से connected रहता है अब data logger जहें दो type का input लेता है ठीक है एक होता है analog एक होता है digital अब digital बोलने से यह है जितना relay यह relay room में आप देख रहें देख लिए screen का उपर में यह सारा का सारा relay को एक साइड में count मतलब इसको रीड करता है और दूसरा साइड में आप देख लिए डाक्टलर का पिच्चर में दिखा रहा हूं यह होता है अनलाग साइड ठीक है दूसरा स्क्रीन देख लिए यह होता है digital साइड अब अनलाग साइड बोलने से जैसे कि मैंने आपको पता है signaling gears को function करने के लिए different signal gears होता है में आपके सामने तीन रखा था और भी बहुत सारा signaling gears होता है यह सारा signaling gears वो फंक्शन करने के लिए बहुत सारा voltage को different different voltage को जरूरत पड़ता है तो यह जो voltage को जरूरत पड़ता है यह जनरली यह voltage को भी data लग और monitoring करेगा कि कि कितना voltage अभी है कितना voltage कम हो गया है कितना voltage ज्यादा हो रहा है time to time बिलकुल एक दो monitoring कर सकते हैं हम लोग देख सकता है जो भी railway repetitive है जो भी maintenance team है वहांको वो लोग को easy हो जाएगा कि कौन सा voltage drop हो रहा है कौन सा voltage बढ़ रहा है वो हो जाएगा देख सकते हूँ आपर एसे ही digital में भी देख सकता है अभी gears का status क्या है ठीक है gears दीन में कितना भार operate हुआ है अब बात आता है देखेगा कहां देखने के लिए दोस्त ये local station में मैं जैसे बताया था इसका पिछले वीडियो में कि होर station में डाटा लगर connect रहता है और local भी एक computer उसमें connect रहता है आप्लीकेशन सब्टेर का मदद चे जो भी उनका maintenance टीम है यह supervisor label होते है railway का उन्होंने इसको देख सकता है railway gear का condition जो है देख सकता है कुछ voltage अगर देखना चाहिता देख सकता है यह से ही एक duplicate भी connected रहता है जहां पर DRM office होता है डिविजिनल railway manager जो office होता है उहां पर भी ये through wire भी connector रहता है जड़ा सकता है और without wire भी connector रहता है आज काल ज्याजातर place में through wire ही connector रहता है optical fiber cable जिसको बोलते है OFC का through से यह quad cable का through से यह सारा का सारा station का data logger है आप देखे लिए screen का उपर में इस tab का connector रहता है DRM office से DRM office से ही same setup हम लोग रखा गया है इसमें भी एक application software loading करके इसका through से भी यह central place में इसका monitoring किया जाता है यह था कि data logger काम कैसे करता है मैंने बताया कि बिना कोई technical word यूज करतो है मैंने बताया कि data logger कैसे काम करता है अब जानते है data logger क्या है तो यह एक microprocessor based device है ठीक है और इसका काम क्या है कि यह जो relay जो status और voltage जो भी changes हो रहा है इस इसका इसको जो information को log करना इसका काम है लोग करके locally store करता है फिर store करके central place यानि जैसे कि मैंता है DRMA विसको भेजता है through networking और local computer को भेजता है तो इस ही होता है data logger तो यही था आज का वीडियो उम्मीद करता में चोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो प सब्सक्राइब करते हैं और वीडियो में मोटिवेशन मिलता है तो दोनों वीडियो बहुत मेरे को लग रहा है बहुत कौम टाइम का अंधर मैंने आपको बताने के लिए कुशिस किया था कि डाट लगर क्यों यूज के जाता है इसका पिछले वीडियो में और इस वीडिय इतने ही